नमस्कार दोस्तों सुवागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी नौट 3 पर सिम कार्ड नौट डिटेक्टेट प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों कई बर क्या होते हैं हम सिम कार्ड को इंसर्ट कर देते हैं उसके बाद हम यह देखते हैं कि सिम कार्ड नौट डिटेक्टेट तो हो सकते हैं सिम कार्ड में प्रॉब्लम हो सकते हैं तो आपको क्या क्या सॉलूशन करना होगा सब कुछ आज की इस वीडियो पर मै जरू करें यहरी आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते ही तो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज जरू कर लीजिए तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉलू इसके बाद दुस्तों दुबारा से आप सिम को भर कि देखिए अगर प्रॉब्लम सॉबं और ज्याना होते हैं तो दोस्तों आपको अगला समय करना हो गवाРЕ तो दोस्तों नेक्स्ट पर आपको क्या करना है आप चर्गिया को करना लग जाते रिशेट वाइट वाइफाइ मोबाईल नेटरो काप्शन है उसमें जाएए रिशेट सेटिंग पर क्लिक करके फौन पासवड़ भर दीज़े और उसके बाद K-OK करके इसको रिशेट करके देखें ठीक है उसके बाद दोस्तों मोबाईल को भी एक बार रिश्टार्ट कर लिजे और sim card अगर detect हो जाते हैं तो आपका problem यहाँ पर solve हो जाएगा फिर भी दोस्तों आपको problem आ रहा है बार बार तो दोस्तों आप अपने sim को जो है दुबारा से eject कर लिजे यानि कि sim को बाहर में निकल के दूसरे phone पे यूज़ करके देखे अगर उस phone पे काम कर जाता है तो ठीक है अगर उस phone पे भी जो है यह sim card detect नहीं हो रहा है तो sim card का problem हो सकते आप simply जो है customer care को call करके पूछ लिजे अगर आपके पास जो sim detect नहीं हो रहा है वह है एरटल का तो आप किसी दूसरे एरटल नमर से call करके आप पूछ लिजेगा ठीक है तो वह आपको बता देगा कि उस दूसरे नमर पे हुआ क्या है detect क्यों नहीं हो रहा है side आपका जो sim है वो यहाँ पर deactivate हो चुका होगा ठीक है तो आपको reason बटाएगा तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि यह problem की हो रहा है उसके बाद next पे आप problem को solve कर पाओगे लेकिन मान लेजिए उस दूसरे phone पे काम कर रहे हैं और आपके phone पे sim काम नहीं कर रहे हैं तो फिर आप क्या कर सकते हैं तो दोस्तों आप जाएए आपने about phone पे और software को update कर लिजिए ठीक है software को update वगएरा करने के बाद दोस्तों आप दुबारा से sim को eject करके जो है आप insert करके देखें उससे आपका काम बन जाएगा problem भी solve हो जाएगा अगर sim का detect नहीं हो रहा है तो software update करने के लिए आपको wifi का मदद लेना होगा ठीक है wifi से जो है दोस्तों आप अपने software को update कर ले और उसके बाद दोस्तों आप देख लिजेगा problem जरूर फिक्स हो जाएगा तो यह दोस्तों कुछ important solution जो है मैंने आपको दिया है try करके देखें कम जरूर बन जाएगा तो आज के लिए बस इतना है thanks for watching